तो दोस्तों question है मक्का का उंगरेजी में क्या कहा जाता है option aggregator, option shifter, option c mage या फिर option disclaimer तो इस cancel करने के लिए आपको जी जाता है 5 second का समय तो इस cancel होगा option number c mage मक्का का उंगरेजी में mage कहा जाता है तो कैसे पहले आपको इसका meaning पता था comment box में ज़रूर बताएं और मेरे प्यारे साथियों आज के लैप के पास question first है खिचडी को English में क्या का जाता है और वही question second है सिंदूर को English में क्या का जाता है इन दोनों question का meaning comment box में लिखना न भूले तो दोस्तों अगर आप इनका meaning नहीं जानते हैं और आप जानना चाहते हो कि इनका meaning क्या होता है तो हम पूरी playlist का link discussion box या फिर आई बटन में डार रहे है उस playlist को जुरू चे कर ले क्योंकि उस playlist मेंसे कई सारी word है जो हमारी daily life में यूज होते है लेकिन हमें उनके meaning English में पता ही नहीं होते तो उस playlist को जुरू चे कर ले और लगे हाथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले और बेलाजन को प्रस करना ना भूले जिससे कि आपको आने वाली सब वीडियो की नोटिफिकेशन चाइन टाइम लिती रहे हमारी मुलकाद होगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए हल्पे बेटाई देखते रहिए और सीखते रहिए धन्यवाद